दोस्तो बहुत सारे student को app download नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो course भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो self study classes इस प्रकार से जब आप play store से करते हैं तो यह आपका well जो है icon उसमें लगा हुआ है तो इस प्रकार से self study classes आपको search करना है औ आपको self study classes का app दिखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तो इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे तो सात्यों आज का session इस्टार्ड हो चुका है और दोस्तो जिन भी सात्यों ने अभी तक self study classes का app डाउनलोड नहीं किया है आप self study classes का app जरूर डाउनलोड करें दोस्तो आपको क्या करना है play store में self study classes ठीक है तो यह पूरा आपको लिखा मिल जाएगा और एप आपको डाउनलोड कर लेना अगर दोस्तो आप हिंदी सायथ की तैयारी कर रहे हैं UKLT PGT PGT पंजाब मास्टर केडर या पर जूनियर टेट एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तो ए वीडियो आपके आज हम दोवेदी योग को पढ़ने बाले इसके पहले दोस्तो हमने भारतेंदु योग को पढ़ा आधुनेक काल में आज अपन दोवेदी योग को पढ़ेंगे दोवेदी योग में आपको बताना है कि दोवेदी योग का जो नामकर्ण किया गया वो किसके नाम पर किया ये आपको चैन करना है ठीक है तो सभी साथ ही ऐसे हैं जोनों ने सेल्फ स्टेडी किलासेस का एप डाउनलोड कर लिया है तो जल्दी जल्दी से फटापट से उत्तर बताएंगे दुवेदी योग नामकर्ण किया है तो किस ने किया है बताएए हैना किसके नाम पर किया गया है एक कोस्चन आपको बताना है तब आपका यहाँ पर बिलकूर दुवेदी योग नामकर्ण किया गया एह आपसे पूचा गया और आपने बिलकूर शही आंसर चैन किया है कि महाबीर प्रसाध दुवेधी महावीर परसाद दुवेदी के नाम पर दोस्तों दुवेदी योग का नाम पड़ा और महावीर परसाद दुवेदी आपको पता है कि दुवेदी योग के स्रेष्ट दोस्तों कभी लेखक माने जाते हैं और दुवेदी योग दुवेदी जो महावीर परसाद दुवेदी है ये सरस्वती पत्रिका के सरस्वती पत्रिका के क्या बने थे सरस्वती पत्रिका के दोस्तों ये संपादक बने थे कब बने थे 1903 में और सरस्वती पत्रिका यानि कि दोस्तों 1922 से ही दुवेदी युक का आरंभ माना जाता है 1922 से ठीक है ये आपको याद रख लेना दुवे प्रिक्ता देने की बकालत की इनके द्वारा दोस्तों रचेत अनुदेत्वा मॉलेक अस्सी गरंत हैं और इनके प्रमुक काब संगरे हैं काब मंजूसा शुमन काब कुंज अवला अविलाप ये सभी इनकी दोस्तों रचनाय मानी जाती है ठीक है ये चीज आपको याद रख होगा कि सेरंधरी के रचनाकार कौन माने जाते हैं तो उत्तर है आपका मैत्रीशन गुप्त ये क्वेस्चन पूचा गया है दोस्तों सेरंधरी के रचनाकार मैत्रीशन गुप्त है ये गुप्त जी द्वारा रचित नाटक है सेरंधरी नाटक किसका है तो ये मैत्रीशन स्वतित एं की बहुत ही महत्पूर्ण रचना मानी जाती है इनको याद रख वीना है और सेरंध्री भी किसकी है दोस्तों मेत्री शरंगोप्त की रचना मानी जाती है यह आपको याद रख वीनलीड ठीक हैए अंगला question आपको यहाँ पर अप्चेन करना है अंगला question है आपका कि कौन सी रचना आयोध्या से उपाद्या हरियोद की है आयोध्या से उपाद्या हरियोद आपको पता होगा ख़री बोली का परथम महाकाव कौन सा है, तो प्रिये प्रबास कॉन सी नहीं है? पुर उत्तर चला जाता है ये की तरफ आयोद्यास में अपाद्या द्वारा रचेत काब गरंत है प्रिये प्रबास हरियोद सत्ताई मर्म स्पर्स हैना कल्प लताक रश्न सतक प्रेम प्रपंच रसिक रहस ये सारी की सारी माने जाती हैं दोस्तों इनके हैना चौके चौपद पारिजात भी है ठीक है रसकलस भी इनका गरंत है ये अरियोद जी के गरंत माने जाते हैं इनको आपको याद रख़े न ठीक है हाँ ये बिचित्र विवा है आपका बिलको सही ए नमबर अंगला क्वेश्चन आपको बताना है दुवेदी युक का बहसाहितकार जिने जिन पताना है आपको कि दुवेदी युक का बहसाहितकार कौनसा है जिसे कविता कामनी कांत कहा जाता है जिसे भारतेंदू प्रगेंदू कहा जाता है जिसे साहित सुदाकर कहा जाता है चार बिकल्प हैं दोस्तों पहला है नातुराम सर्मा संकर दूसरा भारतेंदू हरिस्च प्रिगेंदू भारतेंदू प्रिगेंदू साहित सुधाकर आदी उपादियों से जो सम्मानित किया गया वो किया गया नाथू राम सर्मा संकर नाथू राम सर्मा संकर को यानि कि आपका विकल्प नमबर जो ए है वो बिल्कोर सही हो जाता ठीक है इन्हें भारतेंदू प्र जाहित का नातुराम सरमा संकर को कविता कामनी कांत है ना भारतेंदू प्रिगेंदू साहित सुधाकर आदियुपादियों से विभूसित किया गया ये भी याद रख लेना और अंगला क्वेस्चन है बताना है आपको मैत्रिश्रागुप्त की काब रचना कौन सी नहीं है उतर डी की तरफ जाता है डी नम्मर किर्सा करंदन आपका सही हो जाएगा किर्सा करंदन ये गया प्रसाद सुकल सनेही की रचना मानी जाती है किसकी मानी जाती है गया प्रसाद सुकल सनेही की रचना है इनकी अन्य रचना है प्रेयम 25 राष्ट्रिय वीना त्रिशूल है तरंग करुणा तथा कादंबनी ये सभी मानी जाती हैं येना रंग में भंग जैदरतबद किसान बिकटभट गुरुकुल साकेत भारत भारती जंकार यसुदरा द्वापर जैभारत विश्नुप्रिया हिडिमबा सिद्राज हिंदू बैतालेक तथा पंचबटी आदिये सभ किसकी हैं मेत्री शणंगुप्त की लेकिन क्रिसक क्रंदन की गया प्रसास सुकल सने की है क्रिसक का क्रंदन गया गया तो गया प्रसास सुकल शने ही ठीक है अंगला क्वेश्चन आप से पूचा जाता है दोस्तों अंगला आपको बताना है कि मेत्री शणंगुप्त की कौन क्वांसी रचना महाभारत सम्मधी नहीं है। महाभारत सम्मंधी क Sleeping नहीं है, पूचाए यहाँ पर, तो बन बैभाव नहीं है, सक्टी, सैरंधरी , या पुर्ष्ण किरमाग चे उड्शे में आपको चैने करना क्षटवी का आ班 सर क्या वह जाएगा, महाभारत सम्मधी और दोस्तो कब सहार और सेहरंदरी, तो यहाँ पर आपको इतना याद रखना है, कि जो यह सक्ति है, सक्ति, यह दोस्तो महाभारस सम्मंदी नहीं है, और उत्तर चला जाता है विकल्प नमबर B की तरफ, है ना, तो ए बी नमबर आपका बिलको सही है मैत्रिशन गुप्ति की कौनसी रचना महाभारस सम्मंदी नहीं है तो बी नमबर बिलको राइट है ना वेरी गॉड बी नमबर आपका सही उत्तर हो जाता है अब दोस्तों आते हैं अंगले प्रशनी की ओर अंगला प्रशने यहां पर हम देखेंगे की मैत्रिशन गुप्ति की सक्ती रचना महाभारस सम्मंदी नहीं जबकि वन बैभाव वक्सहार सेरंद्री महाभारस सम्मंदी रचना है ये भी आपको याद रखने ना अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है हर्योद करत काभ्योप बन का प्रकासन वर्श क्या है बहुत बढ़िया प्रशन है काभ्योप पन शुर्वी जी बिलकुल हरियोत करत का ब्योप बन का प्रकासन बर्स आपको बताना है जो भी साती जूनियर टेट एक्जाम की तैयारी कर रहे है जो भी सिती PGT, TGT, पंजाम मास्टर के अडर एक्जाम की तैयारी कर रहे है फीस रखिये दोस्तों अभी आपको 1200 रुपे ठीक है तो इस फीस में आप दोस्तों एडवीसर ले सकते और अपनी पढ़ाई को करमबद कर सकते है हरियोत करत काब ब्योप बन का प्रकासन बर्स क्या है तो उत्तर चला जाता 1909 1909 यनि C नमबर काब ब्योप बन C नमबर 9 आपका बिलकुँ स्योश हो जाएगा हरियोत करत काब ब्योप बन का प्रकासन बर्स 1999 भी है और हरियोत द्वारा रचित काब है प्रिये प्रबास सभी को पता है पारी जात व्यदेही वनवास कशन सतक इनकी पहली रचना है प्रेम प्रपंच चोखे चौपदे चौपदे है ना और दोस्तों ये सारी की सारी रचना माने जाती है इनकी अयुद्या से उपाद्याय हर यौद की अब अंगला कोश्चन आपको यहाँ पर चैन करना है किसके साहित को हम सरस्वती और बही उस साहित का असली रूप है किसके साहित को बताईए आठ का प्रश्ण बताना है किसके साहित को हम सरस्वती और इंदु में जिस प्रियोगात्मक रूप में देखते हैं बही उस साहित का असली रूप है बारतेंदु योग दुवेदी योग चायाबादी योग या फ प्रश्निक्रमांक 8 में और 8 में आपका बिल्कों सही आंसर हो जाएगा दुवेदी योग दुवेदी योग यानि B नमबर ठीक है किसके साहित को हम शरश्वती और इंदू में जिस प्रियोग आत्मक रूप में देखते हैं वही उस साहित का असली रूप है यह आपका हम सरस्वती एबं इंदू में जिस प्रियोग आत्मक रूप में देखते हैं वही उस साहित का असली रूप है ठीक है और सरस्वती पत्रिका का प्रकासन उननीस तो बाद उननीस तो इस भी याद रखनी है अंगला कोश्चन खड़ी बोली हिंदी का आधने कारीन प्रतम मह काब कौनसा है खड़ी बोली हिंदी का आधने कालीन प्रतम महा काब कौनसा माना जाता है या ऐसे भी कोश्चन आ सकता है कि खड़ी बोली का प्रतम महा काब कौनसा है ऐसे भी घुमा के पूछ लिया आपसे कि खड़ी बोली हिंदी का आधने का आधने कालीन प्रतम महा कल्प हमारे पास हैं और सभी को लगबग पता है कि खड़ी बोडी हिंदी का जो प्रतम महाकाब है वो महाकाब है प्रिये प्रवास कौन सा है प्रिये प्रवास खड़ी बोडी हिंदी का आधुने काली इन प्रतम महाकाब है प्रिये प्रवास शन 1914 इस्वी में आयुद्या स् पाद्या हर्योद द्वारार रचित 17 सर्गों का प्रवंद काब है प्रिये प्रवास का सरप्रतम नाम ब्रिजांगना बिलाब था ऐसे अंपून काब संस्कृत की वर्न वरत्तों पर आधारित है इस प्रवंद काब में कृष्ण की बच्पन से लेकर मतुरा प्रस्तान तक का वर्नन है इसमें कितने सर्ग है 17 सर्ग है याद रखेन हर्योद जी के प्रिए प्रवास में किस को सभी याद रखेंगे बिख्यात जीवन ब्रत हमारा लोग कहते कान्त था आत्मा अमर है देहे नसबर ए अटल से दान्त था उपरियुक्त पंक्तियां किस कृति में शंग्रिहीत हैं पता ये किस कृति में संग्रिहीत हैं विख्यात जीवन ब्रत हमारा कौन सी कृति में शंग्रिहीत हैं दोस्तों ये चार विकल्प आपको चैन करना है तो विख्यात जीवन ब्रत हमारा लोक हितिकांत था और आत् विद्राज, भारत, भारती या फिर इनमें से कोई नहीं तो अमें आपका राइटर हो जाएगा ऑतर जो हो जाएगा बात, भारत, भारती में ये दूस्तो स्थ बने व्रत हमारा लो कहते एक आंत था आतमा है देह नस्वर एटल सिद्धांत था ये जो पंक्तियां है ये भारत भारती की पंक्तियां है और भारत भारती की रिचनAKर कौन है मैथली शनगुप्त है याद रखेना राष्टी ये काबधारा की रचना है इसी रचना की प्रसिद्धी के कारण उन्हें राष्ट कभी की संध्या भी दी गई ये भी आपको पता होगा है ना वो परियुक्त पंक्ती भारत भारती में संग्रीत है 1912 इस्वी में रचित भारत भारती ग्रंत के लेका मैत्री शरंगुपते हैं याद रखेना मैत्री शरंगुपत का उपनाम कभी अगर आपसे पूछा जाए तो इनका उपनाम मधुप था क्या नाम उपनाम था इन महत्मा गांदी ने राष्ट कभी की उपादी दी थी है ना और इनका उपनाम क्या था मदोप और दद्दा भी उनका उपनाम था कभी अगर एक्जाम में आ जाए तो छोड़ना नहीं दुवेद युक की कभीता है तो कौन सी है उपने सात्मा केवा मिती ब्रतात्मा कभीता है है ना प्रिकृती चित्रात्मा के ना जागरान परक है या फिर नारी चितनात्मा के बताईए प्रष्ण किरमांक आपका ग्यारा है ग्यारा में दुवेद युक की कभीता बताना है क कविता है तो किस प्रकार की है या कविता की बिसेष्टा है तो वो किस प्रकार की बिसेष्टा है दुवेदी युक की कविता है तो आपका सही उत्तर हो जाएगा उपदेस आत्मक इबं इती ब्रतात्मक ताब है ना इती ब्रतात्मक यानि ये नम्मर आपका बिलकूर सही है है ना दुवेदी युक की कभिताओं में उपदेश आत्मक एबम इती ब्रतात्मक प्रमुक रूप से पाया जाता है इती ब्रतात्मक का नहीं होता है दोस्तों वस्तु वर्नन है ना और दुवेदी युक को जागरन सुधारकाल भी कहा जाता है एक question कईभार आया है कि जागरण सुधारकाल किसे कहा जाता है तो आपको बताना है कि वो कहा जाता है दुवेदी यूपको अंगला है मेतरी श्रंगुपत ने इतिहास की उपेक्छित नारी पातर को निम्न पुस्तक में पृतिश्टित किया हैना इतिहास की उपेक्चित नारी पात्र को किस पुस्तक में प्रतिष्टित किया बताईए भारत भारती में रंग में भंग या पर द्वापर या पर साकेत में आपको पता है दोस्तों है ना वुलिसर राम के साथ तो सीता बनवास गई थी है ना लेकिन लक्षमन के साथ और मिला नहीं देखा यानि कि इतिहास की उपेक्चित नारी पात्र नारी पात्र को निम्न पुस्तक में प्रतिष्टित किया गया तो वो पुस्तक है साकेत है ना साकेत मैतरी श्रंगुप्त जी का महा काब है और राम काब पराधारित महा काब माना जाता है दोस्तों याद रख लेना औ और मेत्री श्रंगुप्त ने इतिहास की उपेक्षित नारिपात तुरमिला लक्ष्मन की पत्नी को साकेत नामक पुस्तक में पृत्षित किया। हिंदी साहित में रामचित मानस के बाद रामकाब का दूसरा इस्तंब मेत्री श्रंगुप्तिकरत साकेत है है ना और भारत भारती रंग में भंग द्वापर यसो धरा पंच बटी बिकट भट ये बिकट आया बिकट भट कई बार एक जाम में पूची गई कि रचना जंकार विश्णु प्रिया विश्णु प्रिया भी पूची गई किसकी रचना है ये भी मेत्री श्रंगुप्तिकी मानी जाती है है ना अब दोस्तों यहां पर आपको बताना है क्या हो जाएगा दुबेदी युक का एक और नाम है तो क्या नाम है बताइए दुबेदी युक का एक और क्या नाम है सक्रांती काल इसे कहते हैं शंदी काल कहते हैं गद्य काल या फिर जागरण सुधार काल कहते हैं दुवेदी युक का एक अन नाम क्या है प्रश्न किरमांक 13 में आपको उत्तर चेन करना है दुवेदी युक का एक अन नाम आपको बताना है और उत्तर चला जाता है जागरण शुधार काल जागरण सुधार काल यानि आपका जो सी नंबर है जागरण सुधार काल वो बिलकुल शही है दुवेदी युक का एक और नाम जागरण सुधार काल है यह नाम डाक्टर नगेंदर द्वारा दिया गया जबकि डाक्टर रामकुमार बर्मा न अब दोस्तों यहाँ पर दुवेदी युगीन साहित में किस प्रिविर्टी की प्रमुक्ता नहीं है। तो गद्यात मक्ता की, काब्यात मक्ता की, किती ब्रतात मक्ता की, या फिर बैचारक्ता की। दुवेदी युगीन साहित में किस प्रिविर्टी की प्रमुक्ता नहीं है। कि D नहीं होगा, काब्यात मक्ता आपका बिल्कु सही हो जाएगा क्यूंकि इती ब्रतात मक्ता की प्रमुक्ता बैचारक्ता नहीं रहीं। नहीं रही तो कौनसी नहीं रही काब्यात्मक्ता नहीं रही और बी नमबर आपका बिलकुर सही हो जाता है बी नमबर ठीक है वी राइट अंसर हो जाएगा काब्यात्मक्ता ठीक है राजपूती आनकी कता है तो कौनसी है किसे रचना में राजपूती आनकी कता है ये आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा सभी लोग बताएंगे राजपूती आन की कथा है तो कौनसी है सिद्धराज रंग में भंग पंचबटी या फिर साकेत राजपूती आन की कथा है आपको चेन करना और आपने बिल्कुर सही आंसर बताया कि सर रंग में भंग ये राजपूतियान की कता रही है क्यानि की बी नमबर आपका बिल्कुर सही हो जाएगा मैं थ्रीशन गुपते इसकी रचनाकार है रंग में भंग हैना अब यहाँ पर आती अंगला कोस्चन अपना है य हैना अचार रामचंद सुक्ल ने गुपते जी को सामंजस्त स्वादी कभी कहा है रामचंदर सुक्ले ने कहा ठीक है और गुपते जी ने स्वयम को कोटुमबे कभी कभी मात्र कहा इन्हें भारत भारती लिखने पर महत्मा गांदी ने राष्ट कभी की उपादी दी इनके फुझाहरं भारत भारती साकेत गुरुकुल हे ना विश्णू प्रिया एक कई बार पूछी गए विश्णू प्रिया की रैचनाकार कौन है तो ये भी आपको याद रख ही ना साकेत की कथा का मुख्ँ संबंद किसके चरित्र बिकास से जुड़ा है यह आपको चैन करना है क और सीता के तो साकेत की कता का मुख जो संबंद है वो किसके चरित्रिश की बिकास से जुड़ा है सभी लोग लाइक जरू कर देंगे और जिन भी सातियों ने अभी तक self study classes एप डाउनलोड नहीं किया है वो प्लेश्टोर में सर्च करें self study classes है ना और एप डाउनलोड कर लें जिन भी सातियों को एड़वीसर लेना है कोर्स में हिंदी साहित एंधी व्याकन के जहांपर आपको topic wise test भी मिलेंगे जहांपर आपको हिंदी व्याकन पढ़ाई जाएगी जहाँ पर आपको हिंदी साहित भी बिस्तरे तद्यान प्लस टिर्की वीडियो भी आपको पढ़ाई जाएगे है ना तो साकेत की कता का मुख संबंद किसके चरित्र विकास से जुड़ा है तो वो जुड़ा है लक्षमन और और मिला यानि की बी नंबर आपका बिलको सही है साकेत में हम पढ़ते हैं दोस्तों की 1931 की तो ये रचना है साकेत है ना साकेत गुपती जी की सरपसेश्ट रचना है इसे महा काब्यों की स्रेणी में रखा गया इसकी कता साकेत को केंदर बना कर लिखी गई है ना और इसकी कता वस्त तुराम और सीता का ना होकर दोस्तों और मिला और लक्षमन की है अंगला क्वेश्चन है कि मेत्री श्रंगुप्ते द्वारा रचेत जैदरत बद क्या है महा काब्ब है खंड काब्ब है प्रबंद काब्ब है या फिर इन में से कोई नहीं ये आपको बताना है प्याशन कीरमांक सत्तरा सत्तरा का आंसर आपको चैन करना है सत्तरा का आंसर क्या हो जाएगा और यहां पर मेत्री श्रंगुप्ते द्वारा रचेत जैदरत बद क्या है ये क्या है ये बोलो खंड काब्ब है क्या है खंड काब्ब ये दो तो प्रबंद काब्ब की दो भेद होते हैं प्रबंद काब की एक भेद होता है महा काब एक होता है खंड काब या खंड काब दिया है हम खंड काब ही लगाएंगे ठीक है श्री नमबर लगाएंगे श्री नमबर खंड काब है ठीक है मेहत्री श्रंग गुप्ते द्वारा रचेत जैदरत बद एक खंड काब है क कि घटना का इसमें वर्नन किया गया है है ना अब अंगला कोश्चन आपको यहां पर बताना है कि दिवस का आउसान समीपता गगनता कुछ लोहित हो चला है ना तरू सिखा पर थी अब गरश्ती कमलनी कुल कब बल्लब की प्रभा यह कई बार पूचा गया दोस्तों दिवस क आउसान समीपता यह दिवस का आउसान समीपता पंक्ती आपको बताना है कि पंक्ती किस से है दोस्तों आसू से है परिवर्तन से किसान से अप्रिये प्रवास से यानि कि किस रचना से लिया गया है बताए यह पंक्ती किस रचना से ली गई है यह बताना है प्रश्न किरमां कठारा में दिवस का अवसान समीप था है ना गगन था कुछ लोहित हो चला तरू सिखा पर थी अब राजती का मिलनी है ना ये क्वेस्चन कई बार आया और दिवस का अवसान समीप था बोले किसके किसके दिवस का बोले प्रिये प्रबास प्रिये के प्रबास का दिवस का अ सान समीपता याद रख रहे ना प्रिये प्रवास आपका सई होगा प्रिये प्रवास खड़ी बोली का प्रता महा काब है ना इसमें सत्रा सर्ग हैं प्रिये प्रवास में ये भी याद रख रहे ना और ये दोस्तों किसकी रचना है अयोध्या से उपाद्या हरियोद है ना उ उद्या से उपाद्या हरियोत को इन्होंने दोस्तों निस्तों के नांगरी प्रचाणी सवा और साहित की सेबा के लिए इन्हें कभी समराठ की उपादी दी गई थी हैना 1914 इसमी में रचित प्रिये प्रवास 17 सर्ग इसमें माने जाते हैं इसको आपको याद रख लिए ना दोस्तों और यहां परंगला कोस्चन आपको बताना है कि दुवेदी जी ने किस भासा को कभीता की सिंगासन से उतार कर खड़ी बोली को प्रतिश्टित करने में काफी योगदान दिया वो ऐसे दोस्तों कभी कौन थे ऐसे लेखक कौन थे तो वो लेखक कौन थे दोस्तों यह भी आपको पता है कि वो महावीर प्रसाद दुवेदी थे लेकिन किस भासा को उतारा था इन्होंने तो ब्रज भासा को दोस्तों सिंगासन से उतार कर कभीता की सिं प्रतिश्टित करने में काफी योगदान दिया वोड बिलियम कालेज भारतेंदु हरिस्चन तता समकाली इसकारों के अतिक प्रयास से भारतेंदु युक तक खड़ी बोली गद्ध है ना मैं प्रतिश्टित हो गई थी दोस्तों ये भी आपको याद रखेंगे ठीक है अंग चिरगाओं किस कभी का जन्मिस्थान है ये आपको बताना है प्रश्न किर्मांग है आपका 20 20 का आंसर आपको बताना है कि चिरगाओं किस कभी का जन्मिस्थान माना जाता है माखलाल चत्रवेदी का तो नहीं है किसका है बताईए और उत्तर आपका बिल्कूर सही आंसर हो कि सर चिरगाओं जिला जहांसी चिरगाओं में जन्म हुआ था राष्ट कभी महत्री शरंगुप्त का जिनकी रचना भारत भारती के लिए 1912, ए दोस्तो 1912 की कि इसको याद रखे ना मैत्री शरंगुप्त जी का जन्म हासी जिले के चिरगाओं में हुआ था राष्ट कभी गुप्त जी के द्वारा लिखे गए काब गरंत हैं जैद्रतबद भारत भारती साके त्यसोधरा पंचबटी विश्नु प्रिया विश्नु प्रिया याद रख होशंगाबाद जिले के बाबाई गाओं में हुआ था हैना सुविद्रा कुमारी चोहान का जन्म प्रियाग के निहालपुर गाओं में हुआ था और पंत जी का जन्म हुआ था दोस्तों तरप्रदेश हैना अलमोडा जिले में हुआ था अलमोडा उत्राकंड हैना अलमोड जिले के कोसानी गाओं में हुआ था ये भी आपको आद रखे, जो अब उत्तरा खंड में आता है अलमोडा जिला के कोसानी गाओं ठीक है अब यहाँ पर आपको समेलित करना है प्रिय प्रबास रंग मैं हरी constitutional की रचना महाकाब है 1914 में लिखा गया प्रकासित हुआ रंग में भणग तो आपको पताही है मेइत्री सुन गोपते है थीक है अब आपको पथेक बताना है तो पथेक की रचनाकार तो कौन है राम नरिस्त पाठी मानसी स्वपन पथेक की राम नरेश तरपाठी की रचना है और म्रत्यून जाए की रचनाकार कौन है ठीक है राय देवी प्रसाद पूर्ण ठीक है तो प्रिये प्रवास किसकी है हर्योद की रंग में भंग मेहत्रिशन गौपते म्रत्यून जाए राय देवी प्रसाद पूर्ण और पतेक राम इतनी चीज़ें आपकी केडियर हो गई अंगला कॉस्चिन है प्रिये प्रवास हरियोज जी की रचना है हरियोज जी की अन्य रचना है चुबते चौपदे चौपदे बैदे ही बनबास है ना और दोस्तों मेत्री शुरंगुप्त की रंग में भंग है ये भी आपको याद ने पत्यक रामनरेस्टर पाठी की है ठीक है मृत्युम जए रायदय बी प्रसाद्पुर्ण की रचना कई बार पूची गई अब दोस्तों यहां पर आपसे रचना काल की दरश्टी से पूछा गया का सही जो उत्तर है दोस्तो रचनाकाल की दर्श्टी से सभी लोग वीडियो को लाइक जरू कर दियेगा ये दोस्तो आपका प्रिये प्रवास साकेत तुलसीदास और करशनायन ये माने जाती है बिलको शही है इनके बारे में अपने यहां पर पढ़ेंगे कि प्रिये प्रव और करशनायन द्वारिक्या प्रसाथ की रचना है ठीक है इनको आपको याद रख लिना और दोस्तो आपको पता है कि हिंदी में राम चरित मानस के बाद राम काब का जो दूसरा इस्तंब माना जाता है वो साकेत महा काब माना जाता है राम काब पर आधारती महा काब है दो दोस्तों आपका question आपको बताना है कि करते करते तुलिसी दास भी कैसे मानस नाद हैना महाबीर का यदी उन्हें मिलता नहीं प्रसाद उक्तपंक्तियों के रचनाकार आपको बताना है यह पंक्ति किसकी है यह पंक्ति आपको बताना है और यह पंक्ति है दोस्तों मैत्री श्रंगुप्ति की हैना ओक्त कभियों के रचना पंक्तियों के रचनाकार राष्ट का भी मैत्री श्रंगुप्ते हैं हैना और दोस्तों मैत्री श्रंगुप्ति की निम्न कृतियां भारत भारती पंजबटी यसोधरा जंकार जंकार भी इनकी रचना है ठीक है ये मैतरी श्रंगुपत की पंक्ती माने जाती है पूची गई है कई बार और अंगला क्वेस्चन है इती बृत्तात मक्ता किस काब युग की प्रमुख विसेश्टा है ये क्वेस्चन तो कई बार आया इती ब्रत्तात मक्ता के बारे में आपसे पूछा जाता है और जिन भी सात्यों ने अभी तक Self Study Classes एप डाउनलोड नहीं किया है वो आज ही दोस्तो Self Study Classes एप को डाउनलोड कर लें ठीक है और दोस्तो अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दें जिन भी सात्यों को Junior TET exam के लिए क आपका कोर्स है तो आप अध्यन कर सकते हो ृती ब्रत्तात्मक्ता किसी युक्ट की प्रमुख विशेषता है उत्तर चला जाता है दुवेधी युक्ती है सबसे मुक्ष विशेषता देशबक्ती एवाम राष्टिय जागरण का उद्दीप्त स्वर माना जाता है अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है सातियो बैदेही बनवास के लिए का कौन है आपको चैन करना 25 का उत्तर आपको बताना है बैदेही बनवास और अपने पढ़ी हैं दोस्तों हैना कौ आयोध्यासे उपाद्या हरियोद की इन्हें कभी समराट कहा जाता है ये भी याद रख लेना कभी समराट की उपादी से सम्मानित किया गया इनके लिए और दोस्तों आयोध्यासे उपाद्या हरियोद याद रख लेना कि दुवेदी युक की स्रिष्ट कभी माने जाते है इनकी बैदे ही बनबास इनकी रचना है और कई बार पूछी भी गई है आधनिक हिंदी कविता में दुवेदी युक का समय बताना है दुवेदी युक की सीमा बताना है दोस्तों दुवेदी युक का काल क्या था इसका चैन आपको करना है सभी लोग राइट जरू कर देना स उत्तर आपको बताना है जल्दी से बताएं अनीता जी एक ही प्रेश्ण में थोड़ी बैठे रहेंगे अपन लोग है ना बताइए आधने खिंदी कविता में दुवेदी युक्वा काल चीमा कब तक माना जाता है जितना आपके लिए इंपोर्टेंट होता है वो आपको बत जाता है याद रख लिए ना चूकि 1918 से छाया बात का उदय हो जाता है इसलिए विकल्पानु सार अपन उत्तर लगाएंगे 1900 से 1918 यानि की डी नंबर ठीक है इसको याद रख लिए ना अंगला कोश्चन इनमें से कौनसा कभी दुवेदी युक्वा है ये प्रश्न किरमां 27 बताइए दुवेदी युक्वा है तो कौनसा है इनमें से कौनसा कभी दुवेदी युक्वा है ये आपको चैन करना है तो दुवेदी युक्वा कभी कौनसा है बद्री नारा चौदरी प्रेमगन है क्या है ना राधा कट संदास है जस्बंत से है या फिर जस्बंत गया प्रसास सुकल सनेही, दुवेदी युक्का कभी कौनसा है, चार विकल्प हैं, सेल्फ स्टेडी किलासेस, एप जरू डाउनलोड करना है आपको साथियो, है ना, और आपको विस्तरे तद्ध्यन पढ़ना है, ट्रिक से पढ़ना है, टॉपिक बाइस टेस्ट भी लगाना है, तो एक ही कोर्स में आपको ये सब कुछ मिनने वाला है, मातरे कोर्स आपको बारा सुरुपे में दोस्तो, एडवीशन इसमें आप ले सकते हो, कभी भी ले सकते हो, और दुवेदी युक्का कभी आपसे पूचा गया, तो आपने बता दिया, गया प्रसाथ सुकल सनेही, और उत्तर चला जाता है, डी की तरफ, डी नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाता है, ये दुवेदी युक्के कभी माने जाते हैं कौन, गया प्रसाथ सुकल सनेही जे, इनको अपन को याद रख लेना है, और यहाँ पर दोस्तों, याद रख लेना है, बद्री नारण चौदरी की बात करें, तो इनका पूरा नाम था बद्री नारण चौदरी प्रेम घन, है ना और दोस्तों आपको पता है कि ये प्रेमघन का जन्म हुआ था 1855 में आपको पता होगा है ना राधा करणदास का 1865 में बारतेंदु युक के ये कभी माने जाते हैं जबकि गया परसास सुखल सनेही 1883 यानि कि ये दुबेदी युक के कभी माने जाते हैं इनको भी या चौपट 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 आपने देखा होगा गाओंवाओं में, हैना एक खेल होता है चपेटा, हैना तो चपेटा और मैंक मंजरी के किसोर इलाल गोश्वमी जी के नाटक माने जाते हैं पर उत्तर चला जाता है आपका एकी तरफ, ये नमबर आपका बिलकुर सही हो जाता है, ठीक है, फिर अंगला क पांदे, लोचन प्रसाथ पांदे, बद्य बद्य, बद्य, मुकुट धर पांडे, ये पर से कोई नहीं दुवेदी योग के सर्भकेसश्च बताना है दुवेदी योग के सर्भकेसश्च प्रिगीतकार कौन माने जाते हैं प्रश्चने क्रमांक 29. और 29 दुवेदी योग के दोस्तो सर्व सेष्ट प्रिगीतकार माने जाते हैं मुकुट धर पांडे कौन माने जाते हैं मुकुट धर पांडे यानि कि आपका स्थी बिल्कुल शही है और मुकुट धर पांडे को आचार रामचन सुखले ने छाया बाद का प्रबर्तक माना है ना मुकुट धर पांडे ने चाया बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया, मुकुटधर पांडे ने सवचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया, सवचंदता बाद के प्रबर्तक माने जाते स्रीधर पाटक, लेकिन सवचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग करने बाले जो हैं वो कौन है मुकुडधर पांडे है ना और मुकुडधर पांडे दुवेदी युक के सरफसेट प्रिगीत कार भी माने जाते हैं ये चीज भी आपको याद रख्टे ना और हिंदी साहित में दुवेदी युक के सरफसेट प्रिगीत कार मुकुडधर पांडे मा परतों में इन्हें छाया बात का जनक भी कहा जाता है कानन कुसम एवं पूजा के फूल इनकी प्रसिद्ध क्रतियां है रसकलस किसकी रचना है यह उत्तर आपको बताना है दोस्तों यानि कि रसकलस के रचना कार कौन है यह आपको चैन करना है प्रशन क्रमांग 30 का अंसर स्र प्रेसी जी बताइए रसकलस की रचना कार कौन है आपको पता है कि क्रशन सतक दोस्तों क्रशन सतक अयुद्ध्या से उपाद्या हरियोद की पहली रचना माने जाती कौन सी क्रशन सतक और जो रसकलस है यह भी रचना किसकी है अयुद्ध्या से उपाद्या हरियोद की इनक हरियोज, स्रीधर, पाठक तता मैत्री श्रंगुपता दिये दुबेदी है ना मंडल के कभी माने जाते दुबेदी युक के कभी माने जाते ठीक है मेत्री शरंगुप्त की प्रतिवा का विकास शरवाद किस साहित के रूप में देखने को मिलता है ये बताना है दोस्तों मेत्री शरंगुप्त की प्रतिवा का विकास सरवाद किस साहित के रूप में देखने को मिलता है ये आपको चैन करना है शबी लोग आंसर चैन करेंगे और उत्तर आपका क्या हो जाएगा उत्तर का आपको वतना है और मेत्रीश रंगुप्त की प्रतिवा का विकात सरवाद एक किस आहित रूप में देखने को मिलता है तो वो मिलता है प्रबंदकार के रूप में प्रबंदकार के रूप में यानि बी नमबर आपका बिल्कोर श जैद्रतबद, किसान, बिकटबट, गुरुकुल, शाकेत, भारत भारती, जंकार, यसुदरा, द्वापर, जै भारत, पंचबटी, हिडिमबा, विश्णु प्रिया, इस सारी की सारी रचनाएं कुछ की मानी जाती है, मैं अत्रीशन गुप्ति की इन रचनाओं को याद करना है, दोस्तो, मैं त्रीशन गुप्ति की कौन सी रचना, नाई का प्रधान नहीं है, ऐसे भी कॉस्चन आते, नाई का प्रधान कौन सी रचना नहीं है, ये आपको बताना है, पंचबटी नहीं है, विश्णु प्रिया नहीं है, या फिर, या सोधरा, या साकेत नहीं है, इ क्यान सी रचना नायि का प्रधान नहीं है ये रचना आपको चैन करना है है म तब आपका बिल्कुर सही है मेतरी श्रंगुप्त की क्यान सी रचना नाई का प्रधान नहीं है उत्तिर शाय États दोस्तों पंचबटी ठीक है पंचबटी 1925 साकेट 1931 यसो धरा 1932 है ना इन रचनाव को आपको याद रखना है और ये जो रचना है दोस्तों मेत्रिशन गुप्ति की जो पंचबटी रचना है ये पंचबटी रचना क्या नहीं वाने जाती नाई का प्रधार नहीं है यानि कि आपका उत्तर B नंबर बिल्कुछ रहे बी नंबर आपको चैन करना है यहाँ पर ठीक है बी नंबर इनाई का प्रधान नहीं मानी जाती ये आपको याद रखने ना यसो धरा आपको पता है दोस्तों यसो धरा में महत्मा गोतम बुद्दि की पतनी यसो धरा का वर् गुप्ति जी के बारे में सभी को बताना है, सभी लोग बताएंगे, बताइए, मियात्रीषण गुप्ति की काभ विक्रितियों का सही अनुक्रम आपको चैन करना है, बताइए, अर्शिदीप जी, सुरेंद्र हिर्वार जी, रतन जी, सरोज जी, दार्शू जी, खुरेशी जी, हाँ, चैन करेंगे सभी लोग, उत्तर क्या हो जाएगा, मियात्रीषण गुप्ति की निम्लेकित काभ विक्रितियों का सही अनुक्रम आपको चैन करना है, क्या उत्तर सही हो जाएगा, मैत्रीषण गुप्ति की निम्लेकित काभ विक्रितियों का सही अनुक्रम आपको बताना है, तो दोस्तों सबसे पहले इनकी पंचबटी, साकेत, यसोधरा और द्वापर रचना आती है, यहाँ पर याद रखना है दोस्तों, इनकी पंचबटी, रंग में भंगन 1909 मानी ज जाती है, भारत भारती 1912, किसान 1917, पंचबटी 25, हिंदू 27, हैना और बिकटबट 1939, यह क्रम में भी पूचे जाती हैं दोस्तों, ठीक है, यह आपको याद रख लेना है, यह पूची जाती है, गुरुकुल 1929 में, जंकार 1929, साकेत 31, यसोधरा 32, द्वापर 1936, सिद्राज 1936, जै भारत भावन और विश्नु प्रिया 1957 माने जाती है, तो यह रचना है हमेशा पूची जाती है, ठीक है, सभी लोग, सभी लोग याद करना रक्चे सरवाजी, रीता जी, ठीक है, अब यहाँ पर आपको बताना है, रंग में भंग नामक काब कृति के रचेता कौन मा 24, रंग में भंग बताना है, बताइए, जल्दी से लिखना है, कुछ नहीं हुआ है, मीनाक्ची जी, रतन जी, रंग में भंग नामक काब कृति के रचेता बताना है, एक इंच मुसकान, मन्नु भंडारी और राजन रियादों की एक इंच मुसकान माली जाती है, ठीक है, बिसाल जी, रंग में भंग नामक काब कृति के रचेता आपको चैन करना है, और उत्तर सही हो जाएगा आपका क्या, मैतली सरन गौपत है, क्यानि कि सी नमबर सभी लोगों को पता है, रंग में भंग आपका बिलकुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, इस सी नमबर आपका जाएगा, इस सी आपने जो चैन किया है, विलको राइट आंसर है, रंग में भंग नामक किरती राजपूतानी आनवान, ऐसा भी कॉस्चन कई बार आता है दोस्तों, कि निमने मैं से बताईए, कि राजपूतानी आनवान की कथा पर आधारत कौनसी रचना है, तो वो है द हिंदी का प्रताम महाकाब और खड़ी बोली हिंदी के प्रताम महाकबी, ये चैन करिए, कौन मान जाते हैं, कभिता, कौमोदी, उद्धाव, चरित, प्रिये, प्रवास, या फिर लोकायतन, खड़ी बोली हिंदी का प्रताम महाकाब कौनसा है, खड़ी बोली हिंदी का प् प्रिये प्रवास है ना प्रिये प्रवास यानि सी नमर आपका बिलको सही है ठीक है कलपना जी ओम प्रकास जी हर्षवी जी सी नमर आपका खड़ी वोली हिंदी का प्रतम महा कब माना जाता है प्रिये प्रवास और खड़ी वोली हिंदी के प्रतम महा कभी माने जाते हैं दो खड़ी वोली का प्रतम महा कब है और अगर आप से question पूछा जाए कि हिंदी खड़ी वोली के प्रतम महा कभी कौन है तो महा कभी कौन होंगे जो महा कब लेखेगा यानि कि उत्तर कहां चला जाएगा अध्यासे मपाद्या हरियोद की तरफ खीक है अंगला question आपकी screen पर है कुछ chain करना है कौन सा नहीं है बताइए सिवानी सिंग जी रीता जी जोती जी पार्टी होगी बिल्कुल सभी को आमंत्रन सभी को जाएगा कुरेशी जी है ना बहुत बढ़िया निवनमय से कौन सा काब गरंथ नहीं है तो यह नहीं माना जाता रसक गरंजन कौन सा नहीं माना जाता रसक गरंजन क्यानी सी नंबर आपका बिल्कुल सभी है सी आपका सभी लोग उत्तर देंगे है ना सी नंबर रसक गरंजन आपका बिल्कुल सभी हो जाएगा ठीक है अ इसमें गुप्त जी ने देश प्रेमेवर राश्टियता की स्वर दिया है और इसी कारण भारत भारती रचना को अंग्रेजी सरकार द्वारा ठीक है जब तकर लिया गया था और दोस्तो राम कता पर आधारित काव बिकरंथ है ये कौन सा बैदेही बनबास और पतेक राम रजिश्टर पाठी की एक काव बिकरती है इनको आपको याद रख लेना बात कर लेते हैं दोस्तों काई की अब आपको बात करना है साकेत महा सरग आपसे पूछा गया तो यह उत्तर सभी लोग कमेंट में उत्तर बताएंगे अब ठीक है उत्तर आपको बताना है और भी दूसरे कमेंट आपके नहीं आने चाहिए अब ठीक है साकेत महा काव का सरवाद एक मारमिक सरग क्या होता है तो उत्तर चला जाता है कौन सा है दोस्तो नबम सरग होता है नबम सरग यह जो है कि सरवाद एक मारमिक सरग माना जाता है और उत्तर आपका हो जाता है डी नमबर ठीक है डी आपका बिलकुल सही है ठीक है अब सभी लोग ध्यान देंगे कमेंट में उत्तर बताने का कौन-कौन गलत बता रहा हम पूरा आता है साकेत का ठीक है साकेत महाकाब है और राम चरित के राम चरित मानस के बाद दोस्तों ये दूसरा महाकाब है दूसरा महाकाब है राम काब पर अधारित ये भी आपको याद रखना है और दोस्तों अयुद्धिया से मुपाद्या हरियोद द्वारा लेकेत लेकेत काब गरंथ कौन सा है अयुद्धिया से मुपादिया हरी ओत द्वारा बताना है कौन सा पथिक है कनुप्या बासवदत्ता या फिर चोखे चौप्दे रहा कि अधि hierjes Нेकिस्थी नमर आपका बिलकूष है तो ऐद्या सिम्पाद्या हरियोद द्वारा लेकित काब गरंथ है तो वो गरंथ है चोखे चौपदे और C आपका बिल्कुल सही हो जाता है सी आपने जो बताया बिलको राइट आंसर है चोके चौपदे रस कलस ब्यदेही बनवास चुभिते चौपदे पद्म प्रासून प्रिये प्रवास ये सारी की सारी रचनाय माने जाती हैं दोस्तों किसकी माने जाती हैं आयोध्या सम्पाद्या हरियोद की खड़ी बोली के प समपूर्टा प्रिति निदी कभी कौन माने जाते हैं ये प्रश्न किरमांग के 39 का उत्तर आपको बताना है स्रीधर पाठक हरियोद मैत्री सरंगोप्त या फिर इनमें से कोई नहीं दुवेदी योग के समपूर्टा है बताए प्रति निदी कभी कौन माने जाते हैं चार दोस्तों मैंने आज बताया था आपको कि दुवेदी योग के समपूर्टा प्रति निदी कभी कौन माने जाते हैं मैतली शरण गुपते मैतली शरण गुपते क्यानि सी नम्मर आपका मैतली शरण गुपते बिल्कुल सही हो जाएगा मैतली शरण गुपते दुवेदी योग के संपूर्टा पिर्तिनिदी का भी है हैना भारत भारती साकेत यसो दरा पंचबटी, जय भारत, जंकार, दौपर, जय दरतबद, यहां पर सीधा सीधा है भारत भारती में किस भावना की रूप रेका प्रस्तुत है, तो आपका उत्तर हो जाता है, रास्ट्रिय भावना, रास्ट्रिय भावना की रूप रेका प्रस्तुत की गई है, यहां तो उत् पे नम्मर वी ठीक है भारत भारती 1912 इसका रचनाकाल और इसी रचना के कारण इसी रचना की राष्टिय भावना की कारण दोस्तों जो है किसको गुप्त जी को राष्ट कभी की उपाधी भी मिलीती महतमा गांधी द्वारा ठीक है बिलकुल शाही बहुत बढ़िया अंगल रतना करत गंगा उतरन आपको बताना है किस चंद में लिखा गया है रतना करत गंगा उतरन किस चंद में लिखा गया की आंसर बताना है कभी-कभी ऐसा भी कॉस्चन आता है कि गंगा उतरन की रचनाकार कौन है तो गंगा में उतरन लेने बाला बोले सार रतन ही होगा कोई ठीक है तो यह 41 का अंसर बताना है सभी लोग लाइक जरू कर देना और जिन भी सात्यों को एड़ीशन लेना है दोस्तों कोर्स में वो एड़ीशन लें है ना Self Study Classes आपको क्या करना है Play Store में सर्च करना है Self Study Classes है ना और दोस्तों लग जाना है अपनी पढ़ाई में एप को डाउनलोड करिए कोर्स में एड़ीशन लेना है तो कोर्स में एड़ीशन लीजिए ठीक है और अपनी तैयारी विवस्तित करिए पढ़ाई करिए जूनियर टेट वाले हों है ना या पर दोस्तों आपने CGT, PGT, UK, LT वाले या मास्टर केडर वाले हों सभी तो ये गंगा उतरन किस चंद में लिखा गया ये आपसे पूछा गया तो आपने लगाया है रोला रोला यानी सी नमबर आपका बिलकु सही है दुवेदी युक के ब्रजभासा के कभी जगनात द रतना करने गंगा उतरन नामा कापगरंद की रचना की और एक इस चंद में की रोला चंद में ठीक है इसके प्रत्तेक चंद में 24 मात्राय होती है है ना रोला में ठीक है अंगला कोस्चन है भक्ती काल में ग्रहस्त जीबन का जैसा सुन्दर चित्रर सूर्दास में मिलता है बैसा ही आदुने काल के किस कभी में एह मिलता है बताइए किस कभी में मिलता आदुने काल के भक्ती काल में ग्रहस्त जीवन का जैसा सुन्दर चित्रर सूर्दास में मिलता है बैसा ही आदुने काल के किस कभी में एह मिलता है ये आपको बताना है 42 को आंसर बताना है ठीक है प्रियोग बात के पूरे वीडियो आएंगे सेकंड बैच का जो टेस्ट है प्रियोग बात के आपको पूरे वीडियो पढ़ना है 17 तारीक को सेकेंड बेच का टेस्ट होगा हैना और बगति काल में ग्रेश्त जीवन का जैसा सुन्दर चित्रन सूर्दास में मिलता है बैसा ही आदुने काल के किस कभी में मिलता है तो वो कभी हैं दोस्तो कौन मैतली सरणगुप्त है है ना मैतली सरणगुप्त है क्यानि की उत्तर चला जाता है डी की ओर ठीक है दुबेदी युगीन जो मैतली सरणगुप्त जी हैं दोस्तो हैना इनकी रचनाओं में भी भक्त सूर्दास की भाती ग्रस्त जीवन का सुन्दर बर्नन मिलता है इसको आपको याद रखने ना है है ना ये सारी की सारी रचना है तो आपको पता ही है दोस्तो मैंत्री श्रंगुप्त जी की अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है आपको बताना है कि हिंदी भ बोली की जो पूर्ण प्रतिष्टा हुई वो हुई कब कब हुई दुवेदी योग में हैना काब की रिचना काब की भासा भी बन गई हैना और दोस्तों गद्दे की भासा भी बन गई कौनसी खड़ी बोली आपने देखा होगा तो यहां पर आपका बिलकुल सही आंसर हो जा हो जाता है याद रखो गे हिंदी वासा के मानकी कण की दरश्टी से दोस्तों दुवेदी योग सर्वाद एक महत्पून युक था इसका स्रेव पूरी त्रह से आचार महावीर प्रसाथ दुवेदी को जाता है स्रस्वतिपत्रिका को है दुवेदी जी बरतनी सुद्धिता उचित सब्दों ब्राम चिन्नों के प्रियोग इत्यादी पर विसेश जोड दिया करते थे ठीक है और भारतेंदु युग को नव जागरण युग के नाम से जाना जाता है ये आपको पता है दोस्तों गद्य का विकास काल माना जाता है प्राहे सभी आदने गद्य बिधाओं का विकास इसी काल में हुआ था दोस्तों ये आपको याद रख लेना भारतेंदु युग में और हिंदी कविता में मुक्तक चंद का प्रिवेस छायाबाद की प्रमुक देन है मुक्तक चंद का ठीक है और परंपरा में दोस्तों हट करेंगे जो भी हमारे साथी हैं दोस्तों यूपी टेट का भी नौटिफेकेसन आगया आप बढ़िया तयार करिए हैना यूपी टेट में जो हिंदी पूछी जाती हैं उन रचनाओं को मैंने बहुत अच्छे से याद करवाया है आप लोग पढ़ते रहिए उन रचनाओं किसान मैथी बोता है तो मैथली शनगुप्त है यानि यह नमर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यह आपका सही है रंग किसान रंग में भंग जैद्रतबद बिकट भट है यहना पिलासी का युद्ध गुरुकुल साकेत पंचबटी सिद्धराज ठीक है यह सो धरा इस सार अि रचनाए मानी जाती हैं धोस्तों किसी वे राश्ट कभी दोस्तों इनकी प्रकासित हुई थी वह रचना ठीक है उसके कारण राश्ल डेती कि side महातमा गादी जी ठीक है साकेत में कितने सर्ग हैं बड़िया प्रश्न है साकेत दोस्तो 1931 का इसका रचना काल है है ना साकेत में बताना है इसका नवम सर्ग बड़ा मारमिक सर्व माना जाता है और मिला और लक्षमर से संबन्द दोस्तो यह बहुत ही मारमिक सर्ग है इसको भी आपको याद र बताना है चार विकल्ब में पंद्रह ग्यारह साथ या फिर वारह तो आपको पता है किसर अगर साकेत में पूछे हैं तो साकेत में बारह सर्ग हैं अगर कामाईनी में पूछा जाता तो पंद्रह सर्ग हैं अगर प्रिये प्रबास में पूछा जाता तो सत्रह सर्ग हैं है ना और राम चेत मानस में पूचा जाता तो 7 सर्ग हैं है ना ये हमेशा पूचे जाते हैं कामाईनी में 15 सर्ग साकेत में 12 सर्ग प्रिये प्रवास में 17 सर्ग है ना और राम चेत मानस में 7 सर्ग ये क्वेस्चन आते हमेशा इनके लिए तयार रहना है और दोस्तों अंगला क्वे के लिए भी रिनु जी आकास जी विजय जी तयार रहना है और खड़ी बोली का प्रतम महा कब कौन सा है ऐसा पूछा गया जिन भी सातियों को दोस्तों एड़िसर लेना हिंदी साहित में हिंदी साहित में आप ले सकते हो मस्ती से पढ़ाएंगे मंजदार तरीके से है एना खड़ी बोली का प्रतम महा कब प्रिये प्रबास प्रिये प्रबास बी नम्मर यहां तो केबल अपन प्रैक्टिस से पढ़ते हैं दोस्तों टेस्ट लगाते हैं पुस्तक से पढ़ते हैं एना बाकि आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया जाता है दोस्तों क का है कामाईनी महाकाब जैसंकर प्रिसात का है और लोकायतन महाकाब की रचेता भी कौन है शुमित्रा अनंदन पंते जिने प्रिकृति का चितेरा कभी कहा जाता है जिने दोस्तों जो है इनकी रचना जो पल्लव है जिसे छायाबाद का घोशना पत्र कहा जाता है पल्लव को चायाबाद का मैनी पेश्टों कहा जाता है अब अंगला कॉस्चन जो आपको बताना है वो कॉस्चन यहाँ पर आता है कि छत्रिय उठो अब तो कोयस की कालीमा को मैट दो हैना निजदेश को जीबन सहत तनमन धन हैना तथा धन भैंट दो बैस्यों सुनो ब्यापार सारा के समय ऐसी कौन बात करेगा जिसमें दम होगी जो राष्ट की दोस्तो राष्ट भावना से लिखेगा वो ही करेगा है ना तो राष्ट भावना से लिखने वाले जो कभी ते वो कभी ते कौन कौन ते मैतली शरण गुप्त यानि कि आपका उत्तर बी नमर मैतली शरण गु ठीक है प्रिये की सुदिसी ये सरिताएं ये कानन कानतार है ना सुसज्जत मेह तो नहीं किन्तु है मेरा हिर्दा किसी प्रिये तम से परिचक जिसके प्रयम पत्राते हैं प्राय सुख संभाद सनन्हित बताइए कि काब पंक्तिया आपको चैन करना है अयुद्ध्य स्यमपाद्या हरियोत की हैं राम ररिष्टर पाठी या फेर लाला भगवान दीन की ऐसे कौन से साती हैं दोस्तों जिन्वा ने अभी तक सेल्फ इस्टरी किलासेस का एप डाउनलोड नहीं किया आप डाउनलोड करिए दोस्तों जल्दी दोस्तों फिरी आपके लिए टेस्ट सीरेज चलाई जानी है है ना हिंदी साहित की दोस्तों रोज अपन 20 कौस्चन की एक टेस्ट सीरेज में तयार करवा रहा हूं वो तयार आपको रोज एक फिरी सभी के लिए उपलब्द होगी, रोज 20 कॉस्चन की टेस्ट तिरेज आपको करवाई जाएगी, है ना, तो जिन भी सात्यों ने सेल्प स्टडी किलासिस का एप डाउनलोड नहीं किया, वो जरूर कर ले हैं, फायदा ही होगा आपके लिए, है ना, जि पाठी जी की रचनाई ये आपको याद रख लेना, मिलन, सत्रा, पथेक, है ना, मानसी, स्वपन और कभिता, कोमोदी, कभिता, कोमोदी भी आपको याद रख लेना, अभी तक आपने रचनाए पड़ी होंगी, कि सर, मिलन, मानसी, पतेक, स्वपन, ये रचनाए तो आपन मिलन पतेक मांसी स्वपन है ना और दोस्तो कविता कोमोदी आप से कई बार पूचा गया कि कविता कोमोदी की रचनाकार कौन है तो कविता कोमोदी की रचनाकार राम नरेश्तर पाठी है ना और दोस्तो क्या होता है कि राम नरेश्तर पाठी जी की कविता कोमोदी और राम कभी मान जाते हैं, दुबेदी उक्के, ठीक है, बहुत बढ़िया, मिलन के पत पर मानसी का स्वपन देखा, हरियोम जी, क्या वात है, मिलन के पत पर मानसी का स्वपन देखा, बिलकुल देखो भईया, हैना कौन रोख सकता है आपको, स्वपन देखो, हैना, बिलकुल देखो क्योंकि flashback salary में देखते होंगे तो अपना किस क्वांसी salary में देखते हैं पुलिसरम flashback salary में देखते हैं हरियोम जी देख रहे हैं अपना हिंदी के मान की करत स्वरूप पर सबसे पहले किसने विदिबत विचार किया 49 49 का उत्तरचैन करिए बताइए हिंदी के मान की करत स्वरूप पर सबसे पहले किसने विदिबत विचार किया था ये बताना है मान की करत मान की करत के लिए बताना है और उत्तर क्या हो जाता है उत्तर बताना है और उत्तर का बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा कि दोस्तो हिंदी के मान की करत स्वरूप पर सबसे पहले किस ने विदीबत विचार किया था तो वो किया था आचार महावीर प्रसाथ दुवेदी ने इन्होंने हिंदी के मान की करत पर दोस्तो विचार किया था यानि कि ये नमबर आपका बिलकुल सही हो जाएगा ए नमबर राइट आंसर हो जाएगा सभी लोग वीडियो को लाइक जरू कर देना साथ यो जो भी हमारी साथ यो हैना हिंदी साहिट से संबंदित हैं हिंदी के मान की क्रस्त रूप पर सबसे पहले आचार महावीर परसाथ दुबेदी ने विदीबत विचार किया और आचार दुबेदी जी ने सरस्वती पत्रिका की संपादन करते हुए हिंदी के मानक रूप तथा लेखन में एक रूपता की बात की थी एक क्वेस्चन आपके लिए जल्दी से बताना है आपको की सरस्वती पत्रिका की संस्थापक कौन थे बताइए चार विकल्प नहीं दिये ज पता ये, क्या हो जाएगा right answer सरस्वती पत्रिका के संस्थापक कौन थे। चिंतामनी घोस है ना बहुत बढ़िया चिंतामनी घोस आपका बिलकुश सही है चिंतामनी घोस इसके रचना का इसके संस्थापक माने जाते हैं अब आपको दूसरा question दिया जाता है कि दोस्तो स्रस्वती पत्रीका के प्रिथम संपादक कौन थे देखो कुछ लोग महाबीर पर साथ दोबेदी लगाए जा रहे हैं भाईया question समझना है इसलिए तो मैं बोलता हूँ कि question में confusion है बहुत सारी लोगों में है ना हमने पूछा संस्थापक कौन थे तो आपका उत्तर होना चाहिए चिंतामनी घोस संस्थापक थे अब आप से पूछा कि प्रिथम संपाद कौन थे तो आपका उत्तर क्या होना चाहिए तो आपका उत्तर होना चाहिए बाबु स्याम सुंदरदास प्रिथम संपादक थे और आप से पूछा जाएगा कि 1903 में संपादक कौन बने थे तो उत्तर क्या लगाओगे महाबीर परसाद दुवेदी ये तीन question confusion बाले होते ह कभी संस्थापक पूछ लिया जाता है तो आप संपादक लगा के आते हो कभी संपादक पूछ लिया जाता है तो महावी परसाद दुबेदी लगा के आते हो ऐसा नहीं करना है अब आपको हैना संस्थापक पूछे तो संस्थापक लगाना चिंतामनी गोस संपादक पूछे तो संपादक लगाना है दोस्तों प्रतम संपादक में स्याम सुंदर दास और 1903 में कौन बनेते तो क्या बताओगे महावीर परसाथ दुवेदी ठीक है बहुत बढ़िया अब यहाँ पर दोस्ते आते हैं एक पंक्ति और आपसे पूछी जाती है कि अधिकार को कर बैठे रह हैना बैठे रहना यहाँ महादुस कर्म हैं नियायार्त अपने बंदू को भी दंड देना धर्म हैं और परियोक्त काब पंक्तियां किसे गरंट से उध्रत मानी जाती हैं प्रश्न किरमांग 50 50 बहुत बढ़िया सभी को धनवाद हैना सभी लोग कन्फ्यूज नहीं होना च दोस्तो नियायार्त अपने बंदू को भी दंड देना धर्म हैं यह पंक्ति किसकी है यह पंक्ति आपको चैन करना यह पंक्ति कहां से ली गई है यह बताईए कहां से ली गई यह पंक्ति दोस्तो यह सही उत्तर आपको चैन करना है और आपने चैन किया है कि सर उत्तर हो ज ना, यह आपको याद रख fierce लेना, और यह जयी द्रत्वृत की रचना कार भी कोन माले जाते हैं, भूले सर listensr Annika गुपत की रचना हैं यह जयी द्रतवद्वाररकारकी रचना की रचना है, अब आपसे पूचा जाता है दोस्तों कि कुरू छेतर के रचना कार कौन है, रस और confusion है रस्मी यहना रस्मी रचना किसकी है तो रस्मी रचना दोस्तों महादेवी बर्मा की है और रस्मी रथी रचना किसकी है तो यह दिनकर की है confusion नहीं होना है ना इनकी जो रस्मी रचना है दोस्तों यह बोध धर्म से प्रभावित मानी जाती है किसकी महादेवी बर्मा की रस्मी रचना बोध धर्म से प्रभावित मानी जाती है क्वेस्चन पूछा जाता है कि छाया बाद में ऐसा कौन सा कभी है जो दोस्तो बोध धर्म से प्रभावित था है ऐसा कौन सा रचनाकार है तो दोस्तो बोध धर्म से प्रभावित थी महादेवी बर्मा और उनकी कौनसी रचना प्रभावित थी तो वो थी रस्मी है ना अपनने इनकी पड़ी है ना दोस्तो निहार रस्मी नीरजा है ना और सांद गीत दीप सिका ये सारी रचना आती महादेवी जी की और उनकी दोस्तो यामा पड़ी है अपनने यामा यामा जो रचना पड़ी है दोस्तों इनका काब संग्राय माना जाता है और 1982 में क्यामा के लिए कौन सा पुरुषकार मिला था बोले सर एक मात्र महिला एक मात्र लेखिका जिने की दोस्तों किसी किसी पुस्तक के लिए किसी रचना के लिए किसी रचना के लिए ग्यान पीट पुरुषकार मिला था त अभी आपसे question बनेगा कि हिंदी साहित में एक मात्र लेखिका जिने की किसी रचना के लिए ग्यानपीट पुरुसकार मिला तो वो एक मात्र लेखिका थी महादेवी बर्मा जिने यामा के लिए मिला था 1982 में सबसे पहले 1968 में मिला किसे चिदंबरा के लिए जो की दोस्तों प दिन करकी भी है कनफ्यूज नहीं होना बहुत सारे लोग यहां कनफ्यूज हो जाते हैं और 1978 में मिला था कितनी नाओ में कितनी बार के लिए और 1982 में मिला था किसे महादेवी बर्मा को यामा के लिए इन सारी को आपको याद रखना है दोस्तों ठीक है हम कौनते क्या हो कर ए समस्यां worldwide परयोक्त काभयपंग्तियां किस कभी मानी जाती है बताए हम कौन थे क्या हो गए और पंग्ति किसकी है ए पंग्ति सबी लोग बताना है और उत्तर क्या हो जाएगा ए पंग्ति कहां से ली गई दोस्तों और ये पंग्ति आपने बहुत बढ़िया तरीके से बताया है कि सर ये जो पंक्ती है ये पंक्ती मैत्री शनंगुप्त की है यानि कि B नम्मर आपका मैत्री शनंगुप्त बिलकुल सही आंसर है जिन भी सात्यों ने बताया उनका अंसर बिलकुल सही है है ना B नम्मर आपका राइट आंसर हम कौन थे ये समस्याएं हैना सभी बाग के पंक्तिया माने जाती हैं दोस्तो गुप्त जी की और प्रकासन काल की दश्टी से मेत्री श्रंगुप्त के काब गरंतों का सही अनुकरम आपको बताना है बताईए प्रशन किरमांग चार और चार में आपको पता है चार में बताना है दोस्त पुर्श सोदामा पांडे का परजात तंतर चलता है ठीक है तो बारा सो रोपे में आप दोस्तों आज ही एड़िसन लें और बढ़िया तरीके से अपनी पढ़ाई चालू कर दें जहां पर आपको टेस्ट भी ब्याक्रण भी है ना ट्रिक भी विस्त्रे तद्यन भी सब कुछ ठीक है प्रकासन काल की देश्टी से मेत्री प्रिया संतावन ये माने जाते हैं तो इनके लिए तो बोलिसर हम तयारते पहले से है ना तो ये याद रख लेना दोस्तों कभी-कभी जैदर्थबत की रचनाकार कौन है तो मेत्री श्रंगोपते पंचबटी की रचनाकार कौन है मेत्री श्रंगोपते कैसो धरा किसकी तो यह सो दरा यह खंड काव माना जाता है इसको भी याद रख लेना है ठीक है अब यहाँ पर याद रखेंगे कि विश्णू प्रिया की रिचनाकार कौन है तो विश्णू प्रिया विश्णू प्रिया याद रख लेना कई बार दोस्तों कन्फ्यूज होते लोग पुलिसर रसिक पिरिया केसव दास और दोस्तो बिष्नु पिरिया के दोस्तो मैतरी स्टरंगुपति की कभी पिरिया की रिचनाकार भी कुण मार जाते हैं केसव दास ठीक है बहुत बढ़िया तरीके सो दोस्तो आज अपने पढ़ा हैना अब आपके लिए थोड़े से कुछ में पूच लेता हूँ आज आपने दुवेदी युग के बारे में पढ़ दया है दुवेदी युग के कुछ और प्रश्ने हैं जिनके बारे में अपन यहाँ पर चर सून है चौके चौप दे एक कॉस्चन आपके लिए है आपको बताना है कि अयुद्या स्यम्पाद्या हरियोत की प्रतम रचना कौन सी थी जल्दी से बताईए ये बहा कभी कहे जाते हैं खड़ी बोली के प्रतम महा कभी चैन करिए और कमेंट में लिखिए भटाक से देखते है सबसे पहले कौन उत्तर बताता है अयुद्या स्यम्पाद्या हरियोत की प्रतम रचना कौन सी थी कमेंट में लिखना है भरत भारती ये तो सभी को पता है लेकिन अरियोत के बारे में आपको बताना है कि कौन सी रचना प्रतम थी प्रतम कौन सी थी ये बताईए और प्र प्रतम रचना कौनसी ती हरियोद जी की बताइए मंजु यादव जी रबिंद्र जी करम संदू जी रस्मी सिंग जी बताइए सुनील सर्मा चीता देवी जी बहुत बड़ीया अंसर आया है कुछ लोग रसकलस बता रहे हैं रसकलस नहीं बताना है अपन को बताना है दोस्तो आयोध्यासे उपाद्या हरियोद की जो रचना थी वो रचना कौनसी ती कशने सतक कौनसी रचना थी कशने सतक इसको याद रखेंगे कशने सतक रचना थी दोस्तों किसकी आयोध्यासे उपाद्या हरियोद की और ये प्रतम रचना मानी जाती है इनकी ये आपको याद बहुत बढ़िया, सबी लोगों ने राइट आंसर बताया है, क्रसकलस नहीं थी इनकी पहली, इनकी पहली थी क्यश्ण सतक, याद रख लेना कन्फ्यूज नहीं होना, क्यश्ण सतक, इनकी प्रतम रचना थी हरियोद जी की, इन्हें कभी समराट भी कहा जाता है, इन्हें क्य गगन था कुछ लोहे तो हो चला, किस कभी की पंक्तियां है, बताइए, दिबस का आउसान समीपता, गगन था कुछ लोहे तो हो चला, किस कभी की पंक्तियां है, ये आपको चैन करना है, कल सुबे साले नौ बजे पूरा दुवेदी योग की एक पूरी किलास आईगी दोस दिबसका उसान समीपता गगंता कुछ लोहित हो चला ये पंक्तियां पूछी जाती है तो बोली सर ये पंक्तियां तो है हरियोद की किसकी है हरियोद आयुद्या से उपाद्या हरियोद की है दिबसका उसान समीपता गगंता कुछ लोहित हो चला ये पंक्ति हरियोद की है और प्रिये प्रवास खड़ी बोली का प्रतम महा काब लेकिन अगर कभी आपसे पूछा जाए कि ये दोस्तो रामचन सुखले ने इसे महा काब नहीं माना सभी लोग लाइक जरू करेंगे और दोस्तो एप जरू डाउनलोड कर लें Self Study Classes ठीक है आपको क्या करना है आपको दोस्तो क्या करना है Play Store में सर्च कर लेना है Self Study Classes ठीक है तो आप Self Study Classes अगर डाउनलोड कर लेते हो तो दोस्तो आपके लिए कोर्स भी लांच किया गया हिंदी साहित का बहुत ही अच्छा सबसे अच्छा कोर्स अभी तक आपको कहीं नहीं मिलेगा ऐसा कोर्स दोस्तो सब तरीके से आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा दोस्तो बहुत सारे स्टूडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं प्लेश्टोर में आपको इस प्रकार से देखेगा ये सेल्फ स्टडी किलासेस ठीक है ये प्लेश्टोर में आपको सेल्फ स्टडी किलासेस का एप देखने बाला है ठीक है ये इमेज उसमें डली है ये आईकन ये लोगो उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है, यहां से आप install करेंगे, ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा, Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा, तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे.